आज सबसे पहले TNA की बात करते हैं, जिसके अंदर बहुत ही सारी चीज़ें होती हैं। सबसे पहले तो अपने जो डॉल्फ जिगलर हैं, अपने रियल नेम के साथ यहाँ पर आते हैं। जो चैम्पियन है, मेन चैम्पियन मूस, इनके ऊपर वो अटैक करते हैं मैच के बाद एंड यहाँ पर उनको सुपर किक लगाते हैं। अल्सो अगले ही दिन यानी कल के लिए उनका मैच भी ऑफिशियल हो चुका है। इतना ही नहीं, डेना ब्रुक भी आज हमें TNA के अंदर दिखाई देती है। अल्सो टिफनी सैटन यानी सॉरी टिफनी यानी जो नियोमी है वो भी अपना मैच एंड टाइटल हार चुकी है एंड लग रहा है अब वो आने वाली है WWE में, क्योंकि वो thank you वगैरह भी करती है। अल्सो मुस्तफ़ा अली का भी जो है एन जे पी डब्ल्यू के अंदर मैच होने जा रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें हमें दिखाई देती हैं। अल्सो हिट रो के मेंबर जो टॉप डॉलर थे वो भी हमें आज TNA में अपीयर होते हुए दिखाई देते हैं। मतलब ये सारे एक्स WWE सुपरस्टार आज हमें TNA के अंदर आते हुए दिखाई देते हैं एक्सेप्ट मुस्तफ़ा अली। लेकिन जो भी हो, इन्होंने किसी नए प्रमोशन में तो अपना जो है साइन किया है एंड होप करते हैं इनका फ्यूचर काफ़ी अच्छा हो। WWE से जाने के बाद ये सारे अब TNA के अंदर आ चुके हैं एंड देखते हैं अब ये क्या कमाल करते हैं। लेकिन यस, डॉल्फ जिगलर भी आ चुके हैं, तो देखते हैं क्या चीज़ें इनके साथ हमें दिखाई देती है। लेकिन आज ये बहुत बड़ी चीज़ें होती है कुछ। खैर बात करते हैं हम लोग अगली अपडेट के बारे में जो कि जुड़ी है best in the world CM Punk के बारे में। तो CM Punk भी ऑफिशियल हो चुके हैं Elimination Chamber 2024 के लिए। WWE कंफर्म करती है कि CM Punk होने वाले हैं Elimination Chamber का पार्ट। ये ग्राफिक भी WWE डालती है एंड CM Punk confirm हो चुके हैं ऑस्ट्रेलिया पर्थ के इवेंट के लिए जो कि होने वाला है Elimination Chamber. अब देखते हैं क्या वहाँ पर वो मैच में कम्पीट करते हैं या फिर कुछ सेगमेंट देते हैं। एंड ऑल्सो ये भी बताया जा रहा है अपडेट का कि फिन बैलर के अगेंस्ट भी उनका कुछ मैच WWE प्लान करने वाली है। अब ये सिर्फ आइडिया है एंड अब देखते हैं क्या ये लाइव इवेंट में करते हैं या फिर किसी शो पर। लेकिन ये भी छोटा सा एक पिच है बैक स्टेज पर, देखते हैं क्या चीज़ें हमें दिखाई देती है। लेकिन ड्रू मैकेंटायर Elimination Chamber के लिए काफ़ी परफेक्ट अपोनेंट हो सकते हैं। Let's see क्या चीज़ होती है। खैर बात करते हैं हम लोग द क्वीन Charlotte Flair के बारे में। तो Charlotte Flair के इंजरी स्टेटस के ऊपर अपडेट आ चुका है एंड यहाँ पर इंजरी के ऊपर ये अपडेट आई है कि Charlotte Flair की सक्सेसफुल इंजरी भी हो चुकी है। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर फ़ोटोज़ वीडियोज़ भी डाले थे एंड यहाँ पर बताया जा रहा है कि अभी अपने वो घर के ऊपर है एंड अभी फ़िलहाल वो जो है रिकवरी कर रही है, रिहैबिलिटेशन के अंदर है अभी। एंड यहाँ पर अभी फ़िलहाल उनकी रिकवरी स्टार्ट हो चुकी है एंड अगर सही से सारी चीज़ें चलती हैं तो 2024 से पहले वो अपना रिटर्न करेगी, साल ख़त्म होने से पहले। तो नौ मंथ का टाइम है, तो होप करते हैं वो जल्दी से रिकवर हो जाए एंड उनको ऑल द बेस्ट. एंड फिलहाल ये कुछ बातें थी Charlotte Flair के बारे में। बात करते हैं हम लोग अपने intercontinental champion ring general Gunther के बारे में। गंथर का Elimination Chamber का स्टेटस क्या है, तो इसके लिए थोड़ी सी एक सैड अपडेट है। रेसलिंग ब्लॉग का कहना है कि अभी के लिए फ़िलहाल नहीं जा रहे हैं अपने Gunther Elimination Chamber का पार्ट नहीं हो सकते, क्योंकि अभी फ़िलहाल मैंने बताया भी था अपडेट वाली वीडियो में, कुछ टाइम पहले, मंथ पहले ये अपडेट आई थी कि गंथर जो है अगले कुछ महीनों के लिए यूएसए से बाहर में भी ट्रैवल नहीं कर सकते। तो ये फ़िलहाल बातें हैं, लेकिन ओरिजिनल WWE की ये प्लान्स थे कि Gunther Elimination Chamber show का पार्ट होने वाले थे, लेकिन अभी भी WWE जो है कुछ चीज़ें प्लान कर रही है एंड WWE को लगता है तब तक सारी चीज़ें सॉल्ट आउट में भी हो सकती हैं, लेकिन अभी के लिए फ़िलहाल स्टेटस अनक्लियर है। एंड अब देखते क्या वो अपने Elimination Chamber शो का पार्ट होते हैं या फिर नहीं, लेकिन देखते क्या चीज़ें होती हैं उनके ऊपर, वो जो है बाहर नहीं जा सकते, यूएसए से ट्रैवल नहीं कर सकते, तो यही एक दिक्कत है। एंड अब देखते हैं क्या चीज़ें होती हैं, लेकिन अभी के लिए फ़िलहाल ये कुछ अपने गंथर के बारे में अपडेट है कि अभी के लिए तो फ़िलहाल उनका स्टेटस अनक्लियर है एंड चांसेस थोड़े ज़्यादा है कि वो मे बी इस शो को मिस कर सकते हैं, जो कि एक इंटरनेशनल इवेंट होगा। ये फ़िलहाल बात है। खैर बात करते हैं हम लोग अगली अपडेट के बारे में, जो कि है सोनिया डेविल के बारे में। तो सोनिया डेविल के रिटर्न के ऊपर अपडेट आ चुकी है एंड यहाँ पर बताया जा रहा है उनको अगस्त 2023 में इंजरी हुई थी, इसके बाद वो गायब है एंड टाइटल भी उन्होंने चेल्सी ग्रीन के साथ जो रिलिंक्विश की थी, लेकिन पिछले कुछ दिनों से वो जो है WWE के परफॉर्मेंस सेंटर में आ रही है एंड यहाँ पर परफॉर्मेंस सेंटर आ रही है, that means वो ट्रेनिंग वगैरह कर रही होंगी। एंड यस, मेरे ख्याल से उनका जल्दी रिटर्न हो सकता है। रॉयल रंबल एक अच्छा प्लेस होगा उनके रिटर्न का, लेकिन ये फ़िलहाल कुछ अपडेट निकल के सामने आ रही है कि वो जो है परफॉर्मेंस सेंटर के अंदर पिछले कुछ दिनों से, हफ्तों से आ रही है। तो ये फ़िलहाल बातें हैं, ये फ़िलहाल कुछ रिटर्न के बारे में उनकी अपडेट थी। बात करते हैं हम लोग अपने Solo Sikoa के बारे में, अपने ब्लड लाइन के इन्फोर्सर की बात करते हैं। तो Solo Sikoa के बारे में एक अपडेट है, अपडेट नहीं एक स्टैट है बेसिकली। एंड यहाँ पर जब से उन्होंने क्राउन जूल के अंदर अपने जॉन सीना को हराया है, इसके बाद Solo Sikoa ने एक भी अभी तक सिंगल्स मैच जीता नहीं है। तो ये फ़िलहाल कुछ स्टार्ट आया है, डेटा आया है Solo Sikoa के रिगार्डिंग। ये क्राउन जूल के अंदर सऊदी अरेबिया में Solo Sikoa ने अपने जॉन सीना को हराने के बाद एक भी सिंगल्स मैच जीता नहीं है। एंड पता नहीं CM Punk ने कितने, सॉरी अपने Solo Sikoa ने जॉन सीना को हराने के बाद कितने सिंगल्स मैचेस रेसल किए हैं अभी पता तो नहीं है, लेकिन हारे होंगे तो that means maybe disqualification वगैरह हो गई होगी। तो ये फ़िलहाल कुछ बातें हैं। एंड आपके हिसाब से आपको याद है कि कब से अपने जो जो Solo Sikoa का मैच है, सिंगल्स मैच हुआ था जॉन सीना को हराने के बाद, अगर मालूम है तो कमेंट कर सकते हो। लेकिन ये फ़िलहाल कुछ बातें अपने Solo Sikoa के बारे में। आखिर में बात करते हैं अपने visionary revolutionary Seth freaking Rollins के बारे में। तो सेथ रॉलिंस एक अपनी Wrestlemania में special entrance करने वाले हैं। जी हाँ, यहाँ पर इसके ऊपर प्रो रेसलिंग स्कूप की ओर से अपडेट आती है कि अभी फ़िलहाल में भी सेथ रॉलिंस अपनी एक जो है स्पेशल एंट्री कर सकते हैं इस साल Wrestlemania 40 के अंदर, ये फ़िलहाल बताया जा रहा है। एंड इसीलिए मे भी उनका एक Old Theme song वापस आ सकता है। एंड इसके बाद वो जो है बर्न it down का जो थीम होता है उसका भी थोड़ा टीजर्स डालते हैं। मसीहा का भी जो है अच्छा चांस है कि मे बी वहाँ पर सेथ रॉलिंस का जो मसीहा वाला कैरेक्टर था उसका जो थीम सॉन्ग था वो मैं भी ला सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से मसीहा के कैरेक्टर से ज़्यादा बर्न it down का भी काफ़ी अच्छा है। लेकिन पर्सनली मुझे लगता है कि यही थीम सॉन्ग काफ़ी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि जिस तरीके से इतने खचाखच क्राउड में सत्तर अस्सी हज़ार लोग होंगे जो कि सेथ रॉलिंस का गाना गाएंगे रेसलमेनिया के ऊपर, रेसलमेनिया के बड़े स्टेज के ऊपर, वो काफ़ी कमाल का लगेगा एंड काफ़ी तगड़ा मोमेंट होगा। लेकिन अब देखते हैं क्या चीज़ें होती हैं। क्या आप मसाया वाला जो है गाना देखना चाहते हो वापस, या फिर बर्न it down वाला, या फिर अभी जो करंट है वही बताना। लेकिन फिलहाल ये कुछ अपडेट थी एंड फिलहाल आज के वाली वीडियो बस इतने से थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।